होता है तो 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों में ग्लूकोमा का खतरा सबसे अधिक होता है। एशियाई मूल के लोगों में एंगल क्लोजर ग्लूकोमा का खतरा अधिक होता है, वहीं जापानी मूल के लोगों में लो टेंशन ग्लूकोमा का जोखिम ज्यादा होता है। आंख में कई पुरानी सूजन या पतले कॉर्निया के कारण आंख पर दबाव बढ़ सकता है। आंख में चोट लगने से भी आंख पर दबाव बढ़ता है और ग्लूकोमा का जोखिम बढ़ सकता है। कुछ प्रकार के ग्लूकोमा जेनेटिक होते हैं। अगर आपके माता पिता या दादा दादी में किसी को ग्लूकोमा हुआ है तो आप भी इसके खतरे में आ सकते हैं। वहीं अगर मेडिकल हिस्ट्री की बात करें तो जिन लोगों को डायबिटीज या हाई ब्लड प्रेशर है या किसी तरह की दिल की बीमारी है, उनमें ग्लूकोमा का जोखिम अधिक होता है। कुछ दवाओं का सेवन लंबे समय तक अगर उसका इस्तेमाल किया गया है तो इससे भी ग्लूकोमा का खतरा बढ़ सकता है, लेकिन ये एक सेकेंडरी फैक्टर है। वहीं 60 वर्ष के, खास तौर से इस पे ज्यादा दबाव इस पे ज्यादा जोर दिया जाता है कि जितने भी 60 वर्ष के ऊपर के लोग हैं उनको खास तौर से समय समय पर आंख की अपनी जांच कराते रहना चाहिए, ताकि अगर उनको किसी भी तरीके की, जैसे सबसे पहले अगर ग्लूकोमा के लक्षण की बात करें तो उनको धुंधलेपन की समस्या महसूस होगी। वो जब कभी भी लाइट पे देखेंगे तो उनको कुछ ऐसा महसूस होगा कि कुछ गोल गोल घूम सा रहा है, झिल्ली धीरे धीरे बनने लगती है। तो ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जिसको शुरुआत में अगर आपने ध्यान दे दिया, डॉक्टर से आपने संपर्क में करा, संपर्क कर लिया और समय से इसको अगर आपने ऑपरेट करा लिया तो इस बीमारी से जो अंधेपन की समस्या तक पहुंचने का सफर होता है उससे आप निजात पा सकते हैं। तो ग्लूकोमा का जो ये सप्ताह मनाया जा रहा है, इस सप्ताह में अपनी आंख की जांच कराएं। कई तरीके के शहर में शिविर कैंप लगा, लगाते हैं, शिविर लगते हैं, जिसमें आप अपनी आंख की जांच करा के जान सकते हैं कि कहीं आप भी ग्लूकोमा के शिकार तो नहीं हैं।